शूत्रों की माने तो आईपेल की लखनोओ फ्रेंचाईजी की हितारा एंदाबाद फ्रेंचाईजी के मालिक भी अपनी टीम को पहले ही सीजन से चेंपिएन बनाने को लेकर कोई को असर नहीं जुनना चाहते। और इसी के मद्दे नजर एमदाबाद फ्रेंचाइजी ने आईपिल की मेगा आक्शन से भी पहले टीम के कोचपत के लिए पूरभार के कप्तान और हाल ही बे टीम इंडिया के कोचपत की पारी खत्म कर फ्री हुए रविशास्त्री को टीम के साथ जोड़ने का मन बना लिया है सूत्र के मताबिक रविशास्त्री बतार कोच एमदाबाद फ्रेंचाइजी के साथ करार करेंगे यही नहीं इस करार की शर्ते भी लगभग तैह हो चुकी है और जल्दी इस बात का उप्चारिक एलान भी कर दिया जाएगा मन जा रहा है कि नई टीम कैसी होगी इस टीम का कप्तान कौन होगा और तो और एंदाबाद टीम में चुने जाने वाले खिराड़ी कैसे रहेंगे ऐसे तमाम फैसलों को लेने के लिए रविशास्त्री की राए काफी एहमियत रखने वाली है सूत्रो के मताबिक रविशास्त्री ने भी मेगा आक्शन से पहले कुछ राए साजह की है इसके मताबिक एंदाबाद फ्रेंचाइजी के लिए किसी अनुभवी आईपिल कप्तान को चुना जाएगा सूत्रो के मताबिक एंदाबाद फ्रेंचाइजी ने जिम्मेदारी के लिए श्यस आईयर को अप्रोच किया है श्यस आयर को फ्रेंचाइ नहीं फ्रंचाइजी मालिकों को ऐसी राय दी थी कि नई टीम को तयार करने के लिए विदेशी कप्तान से बहतर एक भारतिय कप्तान हो सकता है। इसी के बाद फ्रंचाइजी ने श्रेस आईयर को कप्तानी के रोल के लिए अप्रोच किया। उक्षन से पहले जिन दो अन्य खिलाडियों को एमदाबाद फ्रंचाइजी रिटेन करना चाहेगी। उनमें एक नाम ऑस्ट्रेलिया के स्टार बल्लेबाज डेविड वार्नर का हो सकता है। इसके लावा टीम के गुजरात कनेक्शन को भनाने के लिए एमदाबाद फ्रंच टीमों के तमाम बड़े और चोटे क्रिकेटर्स के खेल को भी बारीकी से समझते हैं। सुत्र के मतारिक आईपियल की मेग आउक्षन में एमदाबाद फ्रंचाइजी शुयसेयर की कप्तानी में खिलाने के लिए ऐसे क्रिकेटर्स पर दाव लगाएगी। जिन के पास अधने लिए कुछ कर गुजरने को